दोस्तों एक एग्जांपल लेते हैं कि आपके पास बहुत सारे Videos पड़े जो कि MP4 format में और आप इन्हें ऑडियो फॉर्मेट यानी कि MP3 में कन्वर्ट करना चाहते हैं। अब आप एक एक करते बैठोगे तो आपका बहुत समय जाएगा, लेकिन मैं एक सॉफ्टवेयर बता रहा हूँ जिसका नाम है HitPaw Video Converter, जिसकी मदद से इन सभी Videos को आप एक साथ MP4 to MP3 में कर सकते हैं, MP4 to AVI या MP4 to कोई और फॉर्मेट में आप करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हैं, बस वन क्लिक से। जी हाँ दोस्तों, एक साथ होगा। और साथ ही में इस video converter की मदद से आप वीडियो को Compress भी कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में स्टोरेज कम है और साथ में वीडियो की साइज़ भी बड़ी है तो वीडियो को आप आसानी से Compress कर सकते हैं बिना क्वालिटी लूज किए हुए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंटरेस्टेड हो इस सॉफ्टवेयर के बारे में डिटेल में जानने के लिए तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश कंप्लीट Technology चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूँ। सीधी बात, नो बकवास। ये वीडियो शुरू करते हैं खास, लेट्स बिगिन। दोस्तों इंट्रो पार्ट में जिस सॉफ्टवेयर के बारे में मैंने आपको बताया उसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हैं, जिस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पे try it for free button है, इस पे क्लिक कीजिए, इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड इंस्टॉल कीजिए। अब इसे डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन कन्वर्ट दिखाई दे रहा है, फिर डाउनलोड, एडिट, टूल बॉक्स, यहाँ पे ढेर सारे टूल्स भी दिए हैं, इनके बारे में जानते हैं। पहले हम कन्वर्ट में आते हैं। जैसे मैंने कहा कि भाई आप किसी भी वीडियो को कन्वर्ट कर सकते हैं अलग-अलग फॉर्मेट में, जैसे MP4 को AVI format में कन्वर्ट करना है या MP4 को आपको MP3 format में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे आपको ऐड फाइल्स ऑप्शन दिखाई दे रहा है, मैं ड्रॉप डाउन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है add video, add audio, add folder. तो फिलहाल मैं क्या करता हूँ, एक वीडियो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप पूरा का पूरा फोल्डर भी ले सकते हैं जिसमें आपके बहुत सारे Videos पड़े, उनको एक साथ यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक वीडियो लिया, ये है अन्ना का वीडियो, और मैं एक और लेता हूँ एंथनी का वीडियो। दो वीडियो लेता है एक साथ, आप 10-12 वीडियो भी ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे दो वीडियो दिखाई दे रही है, ये MP4 format में, यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो। और मैं इसे कन्वर्ट करना चाहता हूँ, यहाँ पे देखिए कन्वर्ट टू ऑल ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे फिलहाल है AVI में कन्वर्ट होगा ये। अगर मैं यहाँ पे ये ऑप्शन रखूंगा तो अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आपको और भी ऑप्शन मिल रहा है कि भाई इसे वीडियो में ही कन्वर्ट करना है तो कौन से फॉर्मेट में करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ढेर सारे फॉर्मेट आपको मिल रहे हैं, MOV, MKV, इसमें आप कन्वर्ट कर सकते हैं। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो पूछ रहा है कि भाई कौन सी क्वालिटी में आप इसे कन्वर्ट करना चाहते हो, तो ढेर सारे ऑप्शन यहाँ पे मिलते हैं। लेकिन मैं ले रहा हूँ फिलहाल ऑडियो ऑप्शन, यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये वाला ऑप्शन ऑडियो। मैं इसे ऑडियो में MP3 करना चाहता हूँ तो मैं ऑडियो क्लिक करके MP3 पे क्लिक करूंगा एंड सेम एज सोर्स ये वाला चेक रखूंगा, राइट। क्वालिटी जो है सोर्स की जो क्वालिटी वैसे मैं रखना चाहता हूँ, सेम एज सोर्स, या आप हाई क्वालिटी वगैरह भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वीडियो है MP4, यहाँ पे MP3 में होने वाले सभी Videos जितने भी मैंने सेलेक्ट किए, ये कन्वर्ट टू ऑल बटन पे मैं क्लिक करूंगा। अगर मैं एक एक करना चाहता हूँ तो यहाँ पे कन्वर्ट ऑप्शन दिया है उन्होंने, लेकिन मैं कन्वर्ट टू ऑल करता हूँ।
डैन डैन डैन, एक एक करके कन्वर्ट हो रहा है और यहाँ पे ये कन्वर्ट हो चुका है। कन्वर्टेड में जाएंगे और देखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट नाम का एक है, ये पीडीएफ शॉर्ट्स नाम का है और ये MP3 हो चुका है। तो अभी मैं आपको सुनाता भी हूँ, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। अल्लाह, ये बात है। सतीश भाऊ सुन रहे क्या? सुन रहे क्या? ओके, ये आवाज़ आ रहा था MP3, राइट। ओके, यहाँ पे मैं ओपन फोल्डर में जाऊँगा तो यहाँ पे आपको दिखाई देंगे ये दोनों के दोनों भी MP3 में कन्वर्ट हो चुके। क्या बात है, राइट, ग्रेट। चलो ठीक है, हमने देख लिया कि भाई इसे MP3 में कैसे कन्वर्ट करना है। वैसे आप ढेर सारे और भी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिल रहा है एडिट। इसमें आप वीडियो को कट कर सकते हैं, जैसे वीडियो में अनवांटेड पार्ट है वो रिमूव करना है, कट कर सकते हैं, या दो वीडियो को मर्ज कर सकते हैं, वीडियो को क्रॉप भी कर सकते हैं, वीडियो के ऊपर फिल्टर लगा सकते हैं, वीडियो का स्पीड बढ़ा सकते हैं, वाटरमार्क ऐड कर सकते हैं और वॉल्यूम भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं टूल बॉक्स की तरफ, जिसमें वीडियो एंड इमेज कॉम्प्रेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। वीडियो की बिना क्वालिटी लूज किए हुए हम वीडियो को Compress कर सकते हैं, इमेज की भी बिना क्वालिटी लूज किए हुए इमेज को Compress कर सकते हैं। बस यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको वीडियो Compress करना है या इमेज, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं फिलहाल वीडियो आपको दिखा रहा हूँ। ऐड वीडियो बटन पे क्लिक कीजिए तो यहाँ पे एक वीडियो आपको दिखाई दे रहा है पीडीएफ शॉर्ट्स का। इसे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, ओपन कर रहा हूँ। जैसे मैंने इसे ओपन किया, इसकी जो एक्चुअल साइज है यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, ये है सिक्सटी फाइव एम बी का MP4 वीडियो। अब ये Compress अगर मैं करता हूँ इसे तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है थर्टी टू एम बी का यहाँ पे कॉम्प्रेशन, मतलब लगभग यहाँ पे आधा कॉम्प्रेशन, फिफ्टी परसेंटेज साइज कम हो रही है। और मैं यहाँ पे सेटिंग में जाऊँगा तो और भी मैं Compress कर सकता हूँ। जैसे मैं मीडियम क्वालिटी चाहता हूँ या फिर मैं हाई क्वालिटी चाहता हूँ तो यहाँ पे सिक्सटी वन एम बी आपको इसकी साइज़ मिलेगी, लेकिन क्वालिटी हाई मिलेगी। अगर आप इसे मीडियम में करते हो तो आपको थर्टी टू एम बी इसकी साइज़ मिलेगी, लगभग फिफ्टी परसेंट रिड्यूस हो जाएगा, लेकिन क्वालिटी मीडियम मिलेगी, मतलब ज़्यादा क्वालिटी लूज नहीं होगी। और लो क्वालिटी अगर आप चाहते हो तो इसमें आपको तेरह एम बी, मतलब ज़्यादा लो Compress करना है तो यहाँ पे क्वालिटी भी थोड़ा सा आपको कम मिलेगी, लेकिन Compress बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि भाई ये क्या रखना है, इसे आप एवरेज ही रखो और इसे मीडियम रखो। यहाँ पे आपको क्या मिलेगा कि भाई क्वालिटी किस तरह से आप रखना चाहते हो, तो मीडियम में रखना चाहता हूँ कंप्रेशन लेवल इसका, और ये 19 एम बी तक हो जाएगा मीडियम में ही। चलो देखते हैं। Compress करते समय यहाँ पे आप फॉर्मेट भी ऑप्शन दिया गया है, भाई आप फॉर्मेट चेंज करना चाहते हैं, मैं ओरिजिनली रखना चाहता हूँ। और आप यहाँ पे प्रीव्यू भी देख सकते हैं, प्रीव्यू देखना चाहते हो तो।
अयो अन्ना सतीश जी, मेरे ऑफिस की मेरे पास बहुत सारी पीडीएफ फाइल।
तो देखा आपने प्रीव्यू कुछ इस तरह से दिखाई देगा, मतलब आपको क्वालिटी भी देखना है कि भाई ये हाँ नहीं नहीं अभी हमें क्या करना है, सपोज और बढ़ानी क्वालिटी, तो यहाँ से हम बढ़ा सकते हैं ऐसे कि भाई हाई क्वालिटी, मीडियम में आपको कंप्रेशन लेवल हाई क्वालिटी में रखना है और प्रीव्यू।
अयो अन्ना सतीश जी, मेरे ऑफिस की।
तो आपको लगता है हाँ ये ठीक क्वालिटी है, फिफ्टी परसेंटेज रिड्यूस हो रहा है। कंफर्म बटन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आप Compress ऑल या Compress बटन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपने मल्टीपल Videos यहाँ पे रखे तो आप सबको एक साथ Compress यहाँ पे कर सकते हैं। बैच Compress यहाँ पे होता है दोस्तों। मल्टीपल Videos ऐड करने के लिए बस आपको ऐड वीडियो में जाना है, जितने भी Videos आपको सिलेक्ट करने, जैसे मैंने इसे सिलेक्ट किया, कंट्रोल बटन में प्रेस करूंगा, सबको सिलेक्ट करूंगा और मैं यहाँ पे ओपन करूंगा तो ये सारे Videos यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। फिलहाल मैं इतने सारे Videos एक साथ Compress नहीं करना चाहता हूँ, मैं डेमो के लिए एक ही Compress करके आपको दिखाना चाहता हूँ। तो मैं इन सभी को क्लोज कर देता हूँ और मैंने रखा है ये एक ही जिसका कॉम्प्रेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। Compress ऑल या Compress बटन जो भी है आप क्लिक कर लो।
तो अभी आपको दिखाई दे रहा है ये Compress हो चुका है और Compress होके आपके सामने आ रहा है। Let's check the quality now.
अयो अन्ना सतीश जी, मेरे ऑफिस की मेरे पास बहुत सारी पीडीएफ फ़ाइल है, इनको ले।
अयो अन्ना, क्वालिटी अच्छी है, राइट। यहाँ पे राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ देखते हैं। ये थर्टी टू एम बी नहीं, बहुत ज़्यादा Compress हुआ है। ये देखिए फाइव एम बी तक इसकी साइज़ कम हो चुकी है और अच्छा खासा कॉम्प्रेशन होके भी क्वालिटी भी अच्छी है। तो बिना क्वालिटी लूज़ किए Compress अगर आप करना चाहते हो तो काफ़ी अच्छा compressor है दोस्तों। अब टूल बॉक्स में आप यहाँ पे देखोगे तो इंस्टाग्राम डाउनलोडर भी है, वीडियो टू जिप आप यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं, वोकल रिमूवर है, यहाँ पे इमेज कन्वर्टर है, इमेज एडिटर है, स्पॉटिफाई म्यूजिक कन्वर्टर है, आईट्यून्स म्यूजिक कन्वर्टर है और यहाँ पे एक नया ऑप्शन भी है जो कि है नॉइज़ रिमूवर। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। तो चलिए इसके बारे में मैं डिटेल में बताता हूँ। तो चलिए यहाँ पे ऐड और ड्रैग ऑडियो और वीडियो ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बेसिकली आप वीडियो ऑडियो दोनों में से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं और उस ऑडियो में अगर नॉइज़ है या वीडियो में अगर नॉइज़ है तो वो रिमूव हो जाएगा। देखते हैं, चलिए यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ एक वीडियो को। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया, उसके बाद मैं यहाँ पे वो वीडियो सेलेक्ट कर रहा हूँ जिसके अंदर नॉइज़ है। बेसिकली ये एक वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया है जिसमें नॉइज़ है, बैकग्राउंड नॉइज़ है। तो यहाँ पे जैसे मैंने इसे ओपन किया, देखिए इसका नॉइज़ जो है रिमूव हो रहा है। अब बेसिकली नॉइज़ रिमूव होने के बाद किस तरह से ऑडियो आएगा ये भी मैं सुनाऊंगा। पहला कैसा ऑडियो था ये भी मैं आपको सुनाता हूँ। तो यहाँ पे ये नॉइज़ रिमूव रन हो चुका है। Let's play. After और बिफोर यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिए आफ्टर और बिफोर है। तो सबसे पहले बिफोर पे क्लिक करते हैं, पहले आवाज़ सुन लेते हैं, पहला आवाज़ कैसा था। तो यहाँ पे एक वीडियो, डेमो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ जिसमें मैंने फ़ैन चालू रखा है। तो बैकग्राउंड में फ़ैन का ढेर सारा नॉइज़ आपको सुनाई दे रहा होगा और इस नॉइज़ को मैं नॉइज़ रिमूवर की मदद से कैसे रिमूव करूँगा वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये एक वीडियो नॉर्मली मैं तो आपने देखा इस वीडियो में नॉइज़ आ रहा है, तो मैं अभी आफ्टर बटन पे क्लिक करता हूँ and let's play the video now.
तो यहाँ पे एक वीडियो, डेमो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ जिसमें मैंने फ़ैन चालू रखा है। तो बैकग्राउंड में फ़ैन का ढेर सारा नॉइज़ आपको सुनाई दे रहा होगा और इस
लेकिन अभी आपको नॉइज़ सुनाई नहीं दे रहा है क्योंकि मैंने फ़ैन बंद नहीं किया, ये वाला ऑप्शन यूज़ किया, राइट। तो ये जो नॉइज़ रिमूवर है काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एआई टूल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो डिटेक्ट करता है नॉइज़ और वो प्रॉपरली रिमूव करता है। आपने बिफोर भी सुना, आफ्टर भी सुना और आपको पता चला कि भाई इसका नॉइज़ कैसे रिमूव हो गया। यहाँ पे आपको वेव्स भी दिखाई दे रहा है कि भाई किस तरह से उसने एडजस्ट कर लिया। तो अभी ये आपने रिमूव तो कर लिया, उसके बाद आपके पास ऑप्शन है कि भाई इसे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, आपको उसमें एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ। एक्सपोर्ट करने के बाद आपका ये विदाउट नॉइज़ वाला वीडियो रेडी हो गया है। तो इस तरह से यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस और भी है, इन्हें आप ट्राई ज़रूर कीजिए। मैंने कुछ ऑप्शंस आपको करके दिखाए, कन्वर्ट दिखाया, डाउनलोड, एडिट, टूल बॉक्स में से मैंने video Compress करना बताया, आपको नॉइज़ रिमूवर बताया। ज़रूर इसे ट्राई कीजिए दोस्तों। अगर इंटरेस्टेड लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। साथ ही में डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट है जहाँ पे आपको ढेर सारे कोर्सेज सीखने मिलेंगे, ज़रूर चेकआउट करो। Thank you very much for watching this video guys. मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.